नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल stocks education में। दोस्तों, इस चैनल में मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि आपको छोटी से छोटी वीडियो प्रोवाइड करूं जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको सेलेक्टेड करके दे सकूं, जिससे आपका भी टाइम बचे और आप ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गेन कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज का हमारा कौन सा स्टॉक है। तो आज एक ऐसे शेयर की बात करने जा रहे हैं जो कि 50% से ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। तो क्या ऐसे में उस शेयर में बने रहना चाहिए या फिर निकल जाना चाहिए? जो लोग फ्रेश एंट्री की सोच रहे हैं उन्हें कहाँ पे बाई करना चाहिए, बाई करना भी चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, कंप्लीट डिटेल की बात करेंगे। और वह शेयर और कितना नीचे गिरेगा, कहीं ऐसा तो है नहीं कि जीरो पर चला जाकर खत्म हो जाए। सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में, लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस न करें। दोस्तों देखेंगे, मैं बात कर रहा marine electricals लिमिटेड। अगर इस कंपनी की बात करें तो यह कंपनी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में क्लोज हुआ है छत्तीस रुपये पिचहत्तर पैसे पे, जबकि अगर इसके 52 वीक लो और हाई की बात करें तो इसने अपना लो बनाया था पैंतीस रुपए का, जो कि 28 सितंबर 2021 को बनाया था। वहीं अगर इसके हाई की बात करते हैं तो आप देखेंगे इसने अपना हाई बनाया था नब्बे रुपये सत्तर पैसे, जो कि 7 जून 2021 को बनाया था। और जून के बाद से इस कंपनी में आपको लगातार करेक्शन देखने को मिला और यह कंपनी जाकर क्लोज हुआ है छत्तीस रुपये पिचहत्तर पैसे पे। अगर इसके डिलीवरी की बात करें तो आप देखेंगे अभी भी इसमें अच्छी खासी डिलीवरी उठाई जा रही है, यानी कि 36% से ज़्यादा इसमें डिलीवरी उठाई गई है। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल। दोस्तों अगर इस कंपनी की बात करें पिछले चार सालों के फाइनेंशियल ट्रेंड की, यानी कि इस कंपनी के रेवेन्यू की, इस कंपनी के प्रॉफिट की, प्रॉफिट ग्रोथ हो रहा है कि नहीं हो रहा, देख लेते हैं क्या डिटेल बनता है। सबसे पहले रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू में आपको लगातार गिरावट देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी बुरा हाल है। लेकिन अगर बात करें 2019, 2020 और 2021 के प्रॉफिट की, तो आप देखेंगे 2019 से 20 में थोड़ा सा प्रॉफिट कम हुआ था, लेकिन इन दोनों साल को अगर कंपेयर करते हैं तो 2021 में इस कंपनी को अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ था, जो कि काफ़ी अच्छी बात भी है। बारह दशमलव नब्बे करोड़ का इस कंपनी ने प्रॉफिट बनाया था, जो कि इससे पहले प्रीवियस ईयर्स की बात करें तो आपको 9 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट देखने को मिला था। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल, यानी कि रेवेन्यू कम हो रहा है लेकिन प्रॉफिट ग्रो हो रहा है, जो कि आगे आने वाले सालों में काफ़ी पॉजिटिव संकेत देता है। तो देखते हैं इस कंपनी का लॉन्ग टर्म का चार्ट क्या कहता है। दोस्तों अगर इसके लॉन्ग टर्म के चार्ट की बात करें तो आप देखेंगे अभी तक यह कंपनी नॉर्मल चला करता था, लेकिन अगेन इसमें बाउंस बैक देखने को मिला और यह कंपनी काफ़ी ऊपर तक गया। उसके बाद वो कंपनी काफ़ी नीचे तक भी आ चुका है। ऐसा ही ऑपरेटर्स का गेम होता है, जब वो छोटे शेयर्स को बहुत ज़्यादा टारगेट करते हैं तो वो ऐसे उस शेयर को बहुत ऊपर ले जाते हैं और उसके बाद बहुत नीचे भी लाते हैं। इसीलिए अगर किसी भी स्टॉक को आप Invest करते हैं तो आपको अपना डाइवर्सिफाई जरूर करना है portfolio को। छोटे शेयर्स में छोटे पैसे ही लगाने हैं ताकि आपको रिस्क भी छोटा ही पड़े। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों अगर शॉर्ट टर्म के चार्ट की बात करें तो इस कंपनी ने ऑलरेडी अपना एक सपोर्ट लेवल बना रखा है जो कि पैंतीस रुपये के पास का बनता है। अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए इंटर होना चाहते हैं तो बत्तीस रुपये पर अपना स्टॉप लॉस लगाकर इस कंपनी को कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर यह कंपनी बाउंस बैक करता है तो इस कंपनी का जो पहला टारगेट होगा वो होगा पैंतालीस रुपये का। अगर एक बार यह कंपनी पैंतालीस रुपये का क्रॉस करके उसके ऊपर निकलता है तो फिर बावन रुपये से लेकर पचपन रुपये तक का टारगेट आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप इन टारगेट्स को जरूर याद रखें। कंपनी अगर जैसे ही बत्तीस रुपये के नीचे जाए तो आपको तुरंत एग्जिट कर देना है। ये नहीं सोचना है कि कंपनी हो सकता है कि संभल कर फिर से बाउंस बैक करे। अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेडिंग करते हैं, स्विंग trade कर रहे हैं, तो आपको इमोशन बिल्कुल भी नहीं लाना है बीच में। जो लोग अभी तक इस कंपनी को लॉन्ग टर्म से होल्ड करते हुए आए हैं वो चाहे तो आगे भी कंटिन्यू कर सकते हैं, वो उनकी खुद की मर्जी हो सकती है। लेकिन दोस्तों जो लोग इस कंपनी को बाई करने की सोच रहे हैं, क्या उन्हें बाई करना चाहिए? तो मेरे ख्याल से अभी के लिए इस शेयर से दूर रहे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि अभी इस कंपनी में कुछ खास ग्रोथ आपको देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि कंपनी कुछ नए डील्स कर रही है, लेकिन जब तक यह कंपनी थोड़ी सी ऊपर नहीं आ जाती, यानी कि पैंतालीस रुपए को क्रॉस करके उसके ऊपर नहीं निकल जाती, तब तक इस शेयर में फ्रेश एंट्री की नहीं सोचना ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि इसमें सेफ्टी की इशू आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.